तो hello guys welcome back to my channel और आज की इस वीडियो में हम लोग फ़ंक्शंस सीखने वाले हैं। तो फ़ंक्शंस क्या होते हैं JavaScript में? थोड़ा सा इसको जूम करके चलो वीडियो की हम लोग शुरुआत करते हैं। ठीक है, अब देखो फ़ंक्शंस मैं उन लोगों को एक बार समझाना चाहता हूँ जो बिल्कुल बिगिनर्स हैं प्रोग्रामिंग में। ठीक है फ़ंक्शंस एक डिफाइंड सेट ऑफ़ प्रोग्राम्स होता है मतलब कह सकते हो कोड लाइंस होता है, जिसकी मदद से आप कोई ना कोई एक काम कर सकते हो। ठीक है, अब जैसे मैंने आपको बोला, या फिर आप स्कूल गए थे, आपकी टीचर ने बोला मुझे ये एक्स वाई जी पोएम सिखा दो, सुना दो। ठीक है, जैसे ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार आपको सुनाने को बोला आपकी टीचर ने, तो अब आप क्या बोलोगे, ma'am twinkle twinkle little star? नहीं नहीं, उसकी अपनी एक पोएम की लाइंस है ना, बस वो वो लाइंस से मिलके एक पोएम बनी है और पोएम को एक नाम दिया गया है, बस वैसे ही फंक्शंस हैं। हम कोड लाइंस की मदद से एक पूरा फंक्शन बनाते हैं और उसको एक नाम दे देते हैं। तो अब चलो फंक्शन बनाने की बारी आ चुकी है। ठीक है, सबसे पहले हम एक ये पोएम वाला बना के देखते हैं। सबसे पहले आप लिखो फंक्शन। ये फंक्शन कीवर्ड है जिसकी मदद से आप लोग फंक्शन बना सकते हैं। ठीक है, इसके बाद क्या करना है, फंक्शन को एक नाम दो, लिखो पोएम, फिर दो ब्रैकेट्स डालो। अब इन ब्रैकेट्स का यूज जो है वो मैं आपको जरा थोड़ी सी देर बाद आपको बताता हूँ, तो इसलिए कहूँगा वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अब हमें करली ब्रैकेट्स यूज करने हैं क्योंकि इसके अंदर हम वो लाइंस लिखने वाले हैं। अब आपको क्या लिखना है यहाँ पे, console.log। आपको console.log के बारे में तो पता होगा, इससे हम लोग कुछ भी कंसोल में प्रिंट कर सकते हैं। और जैसे आपकी टीचर ने बोला मुझे पोएम सुना दो, तो अब आप उनसे पूछ रहे हो, console.log करके पूछ रहे हो, ma'am twinkle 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 little star सुना दूं, लिखो यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पर रन कर दिया। अब आपके दिमाग में आ रहा है, ठीक है, अभी आपकी बारी नहीं आई है, अभी आपका रोल नंबर नहीं आया है, आपका रोल नंबर लेट से टेन था, अभी फर्स्ट रोल नंबर को मैम ने कहा कोई पोएम सुना दो। तो अब अगर मैं इसको रन करूं कोड को, तो अब जब आपकी बारी नहीं आई है तो आप थोड़ी सुनाओगे। जब आपकी बारी आएगी, जब मैम आपका नाम बोलेंगे कि हाँ, या आपका टीचर कोई आपका नाम लेगा कि हाँ अब आप सुनाओ, या आपका ये रोल नंबर है अब आप सुनाओ, तो ही आप सुनाओगे ना। तो इसीलिए आपका नाम कॉल करेंगे, वैसे ही फंक्शन का नाम भी हम कॉल करेंगे। क्या करेंगे, पोएम बोलेंगे। पोएम लिख दिया तो ब्रैकेट्स डालो, यहाँ पर डालो सेमी कोलन और रन कर दो, बस जाके रन कर दो। ये देखो, फिर आप टीचर से पूछ रहे हो ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार सुना दूं, तो टीचर बोल सकते हैं हाँ भाई सुना दो, तो आप सुना दो बस। ठीक है, ये हमने एक बहुत बेसिक सा फंक्शन क्रिएट किया है, ये बस एक पोएम के बारे में, मतलब ये एक बहुत बेसिक सा फंक्शन है। अब थोड़ी सी फंक्शन में हम डेप्थ में बात करते हैं। जैसे मैंने आपको कहा था ना, ये दो ब्रैकेट्स का आपको एक इनकी भी एक ये समझाऊँगा कि इनका क्या काम है, ठीक है। अब इनके काम के बारे में बात करते हैं, ठीक है। चलो हम एक ना ऐसे करते हैं, जैसे आप कोई अपनी स्टेशनरी आइटम खरीदने गए, मान लो आप एक पेन खरीदने गए थे, आप गए, आपने बोला कि एक पेन दे दो, एक्स वाई जी कंपनी का आपने पेन मांग लिया, तो वो बंदा कहता है हाँ ठीक है, आपने पैसे दिए, ठीक है, मान के चलो सौ रुपये का पेन था, आपने उसको एक सौ पाँच रुपये दे दिए। अब आपकी मैथ्स निकली वीक, तो अब इसके ऊपर हम लोग एक फंक्शन क्रिएट करेंगे कि भाई आपको वो बता दे कितने पैसे आपको चेंज में मिलेंगे। बस ये आपको गिनती आनी चाहिए ताकि आप लोग गिन लो, तो इसलिए कहते हैं थोड़ी मैथ्स हमेशा इंसान को आनी चाहिए। यहाँ पर लिखेंगे हम पेन्स, लिख दो सिंपल, ये दो क्रिएट कर दो और यहाँ पर लिख दो आप मनी। क्यों लिख रहे हो? क्योंकि आप पैसा दे रहे हो ना, फ्री ऑफ कॉस्ट तो आपको नहीं दे रहा है, तो इसलिए अब यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, वैर चेंज, एक वेरिएबल बना लो, लिखो चेंज इज इक्वल टू में हम लोग लिख देंगे यहाँ पे मनी परसेंट, परसेंट आपको पता है मॉड्यूलर साइन होता है, यहाँ पे मॉड्यूलर साइन हम लोग यूज करेंगे और लिख दूंगा मैं हंड्रेड। अब जो हंड्रेड है ना, ये देखो यहाँ पे लिख देता हूँ hundred is the cost of pen, ठीक है। ये मैंने कमेंट क्रिएट कर दिया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉन्सोल डॉट लॉग और फिर आप यहाँ पे लिख दो चेंज, ठीक है। ये सिंपल है, चेंज लिख दिया आपने और इसके बाद आप फंक्शन कॉल करना कभी मत भूलना, ठीक है। यहाँ लिख दो पेन्स और आपने यहाँ पर कितने पैसे दे रहे हो आप, आप मान के चलो एक सौ पाँच रुपये दे रहे हो। और अब जैसे आप इसको रन करोगे देखो आपको मिलते हैं पाँच रुपये, यहाँ पे आपको आउटपुट में मिलता है पाँच, मतलब पाँच रुपये चेंज ले लेना, ठीक है। अब ये हमने इसको एक पैरामीटर दे दिया मनी, जिस पैरामीटर के बेसिस पे ये एक इनपुट है, बेसिकली ये एक इनपुट है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखो कंसोल डॉट लॉग की जगह ना रिटर्न का भी यूज कर सकते हो, रिटर्न का यूज करना तो चाहिए आपको, बट अब देखो रिटर्न का यूज करोगे पर हमारे पास यहाँ पर कंसोल है एक्चुअली, तो कंसोल में वो वैल्यू को नहीं रिटर्न कर पाएगा, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग यूज कर रहे हैं। आप चाहो तो उसकी जगह रिटर्न भी यूज कर सकते हो। चलो अब मैं आपको एक टास्क दे रहा हूँ, ठीक है। अब आपने ये फंक्शन सीख लिए, अगर कहीं डाउट आ रहा है या तो नीचे कमेंट कर दो या थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके देख लो, ठीक है। अब मैं आपको एक टास्क देता हूँ। मान लो आपको मैंने दे दी जो पेन की वैल्यू मतलब कॉस्ट है, पेन की cost thirty three point three three rupees है। यहाँ पर मैं इसको चेंज करके लिखता हूँ thirty three point three three है, अब मैं चाहता हूँ आप लोगों को कि आप लोग मुझे बताओ मुझे चेंज कितना मिलेगा। आप लोग कहोगे कि इंटीग्रल चेंज मैं मांग रहा हूँ, मैं कहूँगा रिटर्न दी इंटीग्रल चेंज, मतलब मैं ये नहीं मांग रहा कितने आपको पॉइंटों में पैसे मिले, ये नहीं, मैं कह रहा हूँ कितने रुपए मिले, मतलब एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये, मैं ये नहीं कह रहा डेढ़ रुपये मिले, वो जीरो पॉइंट फाइव को इग्नोर कर दो, बस मुझे एक रुपये बताओ, वो हो जाएगा। आपको इंटीजर वैल्यू देनी है, डेसिमल वैल्यू नहीं देनी, ठीक है। अब वीडियो को पॉज करो और ये चीज़ सॉल्व करो। चलो अब मैं आपको बता देता हूँ। अब जैसे मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पर मुझे देखो five point zero one one zero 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 बहुत सारे जीरो फाइव। मैं कह रहा हूँ भाई ये पॉइंटो वाला जो है ना, मैंने उसको बोल दिया ये पॉइंटो वाले को कीप द चेंज, मुझे सिर्फ पाँच रुपये से मतलब है, वो दे दो, ठीक है। तो यहाँ पर आपने थोड़ा अपना दिल बड़ा दिखाते हुए कीप द चेंज कर दिया। तो क्या कैसे करोगे वो, यहाँ पर लिख दो math dot floor. Math dot floor की मदद से आप कीप द चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ लिखा, आप इसको रन करो, ये देखो आपको सिर्फ पाँच रुपये मिलेगा। अब मैथ डॉट फ्लोर का क्या फंक्शन है, यह आपको बेसिकली कोई भी फ्रैक्शनल वैल्यू यानी कि डेसिमल वैल्यू को एक इंटीग्रल वैल्यू में राउंड ऑफ कर देता है, बस सिंपल, ठीक है। लेकिन हमेशा ये उसका अगला नंबर नहीं, अब मान लो 5.99 होता तो 5.99 ना देता हमें, वो 9 देता, सॉरी 5 देता। अब जैसे चलो दिखाता हूँ मैं यहाँ पे, मान के चलो यहाँ पे मैंने लिखा 100 और यहाँ पे था मेरा 99, नाइन नहीं रुको, हाँ तीन बार नाइन। फिर हमें मॉड्यूलर से हटा के हम इसको डिवाइड में डालेंगे, तो ये बाकी सब चीज़ों को छोड़ दो एक बार के लिए। तो अब ये देखो ये हमें नाइन रिटर्न करेगा, क्या रिटर्न करेगा ये, नाइन रिटर्न करेगा, ठीक है। इसको दो मिनट के लिए इसको भी हटा दो। तो अब देखो ये हमें सिर्फ नाइन रिटर्न करेगा, हमें पॉइंट नाइन नाइन नहीं रिटर्न करेगा, यानी कि उसको टेन नहीं कर देगा। ये हमें नॉर्मली सिर्फ उससे छोटा नंबर, क्योंकि उससे ज़्यादा हम इसको कर नहीं सकते तो उसको राउंड ऑफ हमेशा छोटे में करते हैं, ठीक है। तो मैथ डॉट फ्लोर का ये फंक्शन है। तो गाइस फंक्शंस पे आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you and bye bye.